नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का हिंदी की कार्यशाला में। प्यारे बच्चों, हम पाठ नौ से बारह तक पूरे कर चुके हैं, अर्थात हमारे पाठ नौ से बारह तक पूरे हो गए हैं और आज हम पाठ तेरह करेंगे। पाठ नौ से बारह तक के हम लिंग बदलो, वचन बदलो, क्वेश्चन आंसर, एक्सरसाइज और प्रोजेक्ट, अनुच्छेद और प्रार्थना पत्र, परिभाषा सब कुछ कर चुके हैं। ठीक है, यानी कि हम व्याकरण का काम भी पूरा कर चुके हैं और रीडर के भी पाठ चारों पूरे कर चुके हैं। आज हम करेंगे पाठ तेरह। पाठ तेरह का नाम है शरीर के अंग। क्या नाम है पाठ तेरह का? शरीर के अंग। ठीक है बच्चों, देखिए शरीर के, हमारे शरीर के बहुत सारे अंग हैं, बहुत सारे पार्ट हैं, जैसे हाथ, कान, नाक, मुंह, जीभा, सिर, पैर, अंगुलियाँ, ये सब क्या हैं? शरीर के अंगों के नाम हैं। और बच्चों, हमारे सभी शरीर के अंग कोई ना कोई काम करते हैं। ठीक है बच्चों, हमारे शरीर के सभी अंग कोई ना कोई काम करते हैं, सभी का काम अलग अलग है, अलग अलग है। इस पाठ में हम इस पाठ में शरीर के विभिन्न अंगों के क्या क्या काम हैं, इसके बारे में नाटक द्वारा रोचक तरीके से बताया गया है। ठीक है, यानी कि इस यह पाठ हम पढ़ेंगे तो इस पाठ से हमें किसके बारे में पता चलेगा? शरीर के अंगों के नाम पता चलेंगे कि हमारे शरीर के कौन कौन से अंग हैं और उनके क्या क्या कार्य हैं, हमारे शरीर के अंग जो है क्या क्या काम करते हैं। तो एक नाटक के तरीके से, नाटक के माध्यम से बताया गया है। ठीक है, यहाँ देखिए दांत, जीभ, पेट, हृदय, हाथ, पैर, आँख, नाक और कान अपनी अपनी विशेषताएं बताते हैं। सब बता, सब का, सब विशेष है, सभी के द्वारा, मतलब इन अंगों के द्वारा, इनमें से कोई भी अंग ना हो तो हमारा शरीर कार्य नहीं करेगा। ठीक है, तो सबके अपने अपने अलग अलग काम हैं, अपने अपने काम हैं और सबकी अलग अलग विशेषताएं हैं। ठीक है, तभी दिमाग सभी अंगों को समझाता है। तो वह सारे अंग जो शरीर के हमारे जो सारे अंग हैं वो अपने बारे में कुछ कुछ बता रहे हैं, अपनी विशेषताएं बता रहे हैं। तो उसी समय दिमाग अंगों को क्या बताता है, क्या समझाता है कि कार और मशीन, कार और मशीन जो है ना, पेट्रोल या डीजल डालने के बाद चलती है। जब कार और मशीन जब चलती है तो कैसे चलती है वो? हम उनमें पेट्रोल डालते तभी तो चलती है, बिना पेट्रोल के मशीन और कार चलेगी, गाड़ी या कोई भी व्हीकल नहीं चलेगा, कोई भी मशीन नहीं चलेगी बिना पेट्रोल के। ठीक है बच्चों, तो देखिए उसी प्रकार शरीर के जो हमारे अंग हैं वे सभी अंग महत्वपूर्ण हैं। हमारे शरीर के जितने भी अंग हैं वे सारे के सारे महत्वपूर्ण हैं।
ठीक है सबका अपना अपना काम है, सभी अंग जो है विशेष हैं, खास है। तो इसके बाद शरीर के सारे अंग एकता के महत्व को समझने लगते हैं। जैसे हृदय उन सब अंगों को समझाता है कि जिस प्रकार कार और मशीन पेट्रोल के डाल, पेट्रोल डालने के बाद चलते हैं, उसी प्रकार हमारे शरीर के अंग भी अपना अपना कार्य करते हैं और उनका अपना अपना महत्व है। सभी महत्वपूर्ण सारे अंग। एक के अंग, एक अंग ना हो तो उसके बिना भी हमारा शरीर अच्छी तरह से कार्य नहीं कर पाएगा। अर्थात इन सभी अंगों की आवश्यकता है, ज़रूरत है शरीर को। ये सारे अंग होंगे तो हमारा शरीर अच्छी तरह से कार्य करेगा। ठीक है? आइए और अधिक जानते हैं इस पाठ के माध्यम से शरीर के विभिन्न अंगों के कार्यों के बारे में। ठीक है बच्चों? देखिए, अभी मैं शुरू करती हूँ, अभी सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे। एक बार दिखाई दे रहा देखो बच्चों, ये पिक्चर हर ये ये देखो। एक बार जीभ और दांत की आपस में लड़ाई हो गई। एक बार क्या हुआ? जीभ की और दांत की दोनों की आपस में क्या हो गई? लड़ाई हो गई। दोनों मिलकर पेट के पास फैसला करने के लिए पहुँचे। तो दोनों कहाँ पहुँचे फैसला करने के लिए? पेट के पास, पेट के पास गए फैसला। फैसला का अर्थ क्या है? न्याय। फैसला का क्या अर्थ है? निर्णय। ठीक है बच्चों? तो देखिए, दोनों के दोनों कहाँ पहुँचे? पेट के पास, अपना निर्णय करने के लिए, फैसला करने के लिए। दांत कहता है, पेट भैया, दांत पेट से कहता है, दांत कहता है पेट से, पेट भैया, मैं चौबीस घंटे मेहनत मजदूरी करता हूँ, लेकिन स्वाद जीभ को मिलता है। दांत क्या कहता है कि मैं तो चौबीस घंटे मेहनत करता हूँ, मजदूरी करता हूँ, अब और लेकिन स्वाद किसको मिलेगा? जीभ को। ठीक है? पेट कहता है कि दांत कहता है कि पेट भैया, मैं तो मेहनत मजदूरी करता हूँ, लेकिन सभी चीज़ों का खाने का स्वाद कौन लेती है? जीभ जीभ को मिलता है। पेट, दांत जैसे मेहनत मजदूरी क्यों कैसे करता है? कोई भी चीज़ खाते हैं तो उसको हम किसके सहारे काटते हैं उस चीज़ को? दांत के सहारे ही तो काटते हैं हम, दांत ही तो काटता है उसको, चबाते, दांत से ही तो चबाते हैं। तो दांत ने कहा कि पेट भैया, मैं सारा दिन मेहनत करता हूँ, मजदूरी करता हूँ, काम तो मैं करता हूँ और स्वाद जीभ को मिलता है उन चीज़ों का जो मैं काटता हूँ, मैं खाता हूँ। ठीक है। अब जीभ क्या कहती है, देखिए, जीभ नहीं भैया, दांत तो उसी चीज़ को तोड़ता फोड़ता है जो उससे तोड़ा जा सके, जब अब आप ही फैसला करें। तो जीभ कहती है पेट को, नहीं भैया ऐसी बात नहीं है, दांत का तो क्या काम है, क्या करता दांत, दांत तो हर चीज़ को तोड़ता फोड़ता रहता है, दांत तो हर चीज़ को क्या करता है, तोड़ता फोड़ता रहता है, लेकिन जिसको मतलब दांत जिस चीज़ को तोड़ सके उसको तोड़ता फोड़ता ही रहता है, ठीक है? कि आप ही बताइए, आप ही फैसला करें कि किसका मेहनत का काम है, ठीक है? अब जीव पेट से कहते कि आप ही इस बात का फैसला आप ही करिए, ठीक है बच्चों? ये देखिए, ये पेट है, पेट के पास ये गए हुए हैं अपना फैसला करवाने के लिए, जीभ और दांत खड़े हैं, ये अपने निर्णय के लिए पेट के पास पहुँचे हैं, ठीक है बच्चों? अब देखिए अगला पेज है, नेक्स्ट पेज खोलेंगे सभी। ये देखो सारे खड़े हैं, ये पेट है, ये दांत है, ये जीभ है, गए हुए हैं ना सारे। तो अब देखिए पेट कहता है चलो हम दिल के पास चलते हैं। अब पेट उनसे कहता चलो हम दिल के पास जाते हैं, दिल से फैसला करवाते हैं इस बात का। अब वो हृदय कहता है उनसे, वो दिल के पास ले जाते हैं तो हृदय को दिल भी कहते हैं, ठीक है? दोनों नाम है, हृदय भी है, दिल है, मन है, चित्त है, सब ये दिल के नाम है। तो देखिए आइए, आप लोगों का स्वागत है। तो हृदय उन सबसे कहता कि आइए पहले तो मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। जब हम किसी के पास जाते हैं तो पहले तो हमारा स्वागत करते हैं ना सब आने के लिए। तो अब वो कहता है कि क्या बात है कि आप तीनों शांत हैं। हृदय पूछता है कि क्या बात है भाई, आप तीनों क्यों शांत हैं, चुप हैं, क्यों चुप हैं, क्या बात है? तो पेट कहता है फिर समस्या गंभीर है। पेट क्या कहता है कि समस्या गंभीर है, समस्या परेशानी गंभीर जटिल, कि जो हमारा जो परेशानी है वह बहुत जटिल है, कठिन है। हमारी परेशानी जटिल है, कठिन है। जीभ और दांत दोनों आपस में लड़ रहे हैं कि हम मिलकर काम नहीं करेंगे। तो क्या कहा पेट ने कि इन दोनों की, इनका फैसला, इनकी समस्या जो है, इनकी परेशानी बहुत गंभीर है, मुश्किल है। जीभ और दांत दोनों आपस में लड़ रहे हैं और वो क्या कह रहे हैं कि हम मिलकर काम नहीं करेंगे। क्या कहते हैं कि हम मिलकर काम नहीं करेंगे। फिर हृदय कहता है उनको, देखिए हृदय क्या कहता है, यह तो आपकी समस्या है, आप जाने। अब उसने कहा ये तो आपकी समस्या है, आप जानिए इस समस्या को। तो जीभ और दांत सारा दिन गुलामी आपके लिए करते हैं और आप आराम करते हैं। <laughs> तो हृदय पेट को कहता है कि ये तो आपकी समस्या है, क्योंकि जीभ खाती है, दांत काटता है, तो सारा खाया पिया कहाँ जाता है, पेट भी तो जाता है। तो हृदय कहता है कि तो आपकी समस्या है, आप जाने इस समस्या को। जीभ और दांत तो सारा दिन क्या करते हैं, सारा दिन काम करते हैं, ठीक है, सारा दिन गुलामी करके, गुलामी दास्ता, सारा दिन गुलामी करके आपके लिए करते हैं, गुला सॉरी सारा दिन गुलामी आपके लिए करते हैं, जो भी काम करते हो आपके लिए ही करते हैं, और आप सारा दिन आराम करते हैं। पेट तो आराम से बैठा है, खाली बैठा है, पेट को तो अपने आप ही मिल जाता है सब कुछ का भोजन मिल जाता है ना। अब पेट कहता है देखिए चलो हम हाथ के पास चलते हैं। अब पेट कहता है कि चलिए अब हम हाथ के पास चलेंगे, हाथ फैसला करेगा। तो वो अब ये हाथ के पास जाते हैं।
तो हाथ पूछता है उनसे, क्या बात है, आप लोग कुछ चिंतित दिख रहे हैं? तो कहते हैं, बताइए क्या बात है, आप तो चिंता में डूबे लग रहे हैं कि आपको तो कोई चिंता, आप चिंतित हैं, चिंता में डूबे हुए हैं। तो फिर पेट उनसे कहता है कि हाथ से कि हाँ हाथ भैया, तो हाँ हाथ भैया कुछ करो, नहीं तो मैं अब भूख से तड़प कर मर जाऊँगा। तो कहता है कि कुछ तो करिए, नहीं तो मैं तो भूख से, मुझे भूख लगेगी, मैं तो भूख से तड़प कर मारा ही जाऊँगा, मर जाऊँगा। ये दोनों लड़ रहे हैं, काम करके राजी नहीं है। अब दांत कुछ कोई चीज़ काटेगा नहीं और जीभ उसको अंदर ले जा खाएगी नहीं, तो पेट को खाना कहाँ से मिलेगा? कहीं से भी नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा ना। तो कहता है कि कुछ करो, नहीं तो मैं भूखा, भूख से तड़प कर मर जाऊँगा। कौन कहता है ये बात है? पेट। फिर दांत और जीभ मुझे खाना नहीं देते। फिर कहता है कि दांत और जीभ मुझे खाना देते ही नहीं। फिर हाथ कहता है, देखिए हाथ क्या कहता है कि उसकी बात के क्या जवाब देता है, कमाल की बात है, जीभ और दांत आपको खाना नहीं देते हैं। मेरे कमाल की बात होगी, जीभ और दांत आपको खाना नहीं देते। तो कौन पूछता ये बात है? हाथ। ठीक है बच्चों, समझ गए? देखिए आज हमने पेज 83 पढ़ा है और पेज 84 पढ़ा है। कल हम इस पाठ पे, इस पाठ का पेज 85 और 86 पढ़ेंगे, यानी कि पचासी और छियासी पेज कल पढ़ेंगे। अब देखिए, अब मैंने दोनों पेज आपको पढ़ाए हैं, इस पाठ का कुछ पार्ट, आधा पार्ट मैंने आपको पढ़ा, आधा भाग, तो आपको समझ आया ना कि सभी के काम अलग अलग है। कोई भी शरीर का कोई भी अंग काम नहीं करेगा तो हमारा, हमारे शरीर भी काम नहीं करेगा। अर्थात सभी अंगों की का, की महत्वता है, सभी अंगों की आवश्यकता है, तो सभी अंग होने ज़रूरी हैं, सबके कार्य अलग अलग हैं। ठीक है बच्चों, तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे, बाकी हम कल पढ़ेंगे। ठीक है, आप सबने दोनों पेज दोबारा से पढ़ने हैं। मैं आपसे कल पहले क्वेश्चन पूछूंगी, फिर आपको अगला पाठ पढ़ाऊंगी, इसका अगला भाग पढ़ाऊंगी। ठीक है, धन्यवाद, शुभ दिन।